पंजाब विधानसवा चुनाव में कॉंग्रेस के सामने सबसे बड़ी चुनौती सिद्धू को साधना है। सीमाय पार कर दी। उन्होंने पंजाब चुनाव में कॉंग्रेस की जीत की संभावना के उपर ही सवाल उठा दिया। सब्सक्राव लगाने की तरफ भरते हैं उनके लिए उस पार्टी को वोट देना मुश्किल हो जाता है। क्योंकि राजनीती में कुछ भी तै नहीं होता और ये पंजाब के लोग तै करेंगे की हमारा अगला कदम क्या होगा। दरसल सिद्दू ने एक साथ कई सवाल खड़े कर दिये हैं। एक तरफ तो उन्होंने चन्नी को कॉंग्रेस का सीम उमीदवार बनाने से पार्टी की जीत संभावना पर सवाल खड़ा कर दिया। क्योंकि इससे पहले सिद्दू हर बार कॉंग्रेस की बड़ी जीत की बात करते नजर आते थे। लेकिन सीम उमीदवार नहीं बनने के बाद वे इतने निराश हो गए हैं कि अब जीत की नहीं बलकि हारने के बात के विकल्प की बात कर रहे हैं। इसके अलावा उन्होंने अपने अगले कदम की बात करके दूसरे विकल्प की ओर भी इशारा कर दिया है। इसका मतलब है कि सिद्धू ने तै कर लिया है कि चुनाफ के बाद वे अपने समर्थक विदायां को के साथ पार्टी छोड़ सकते हैं। और किसी भी पार्टी के साथ जुड़कर सरकार बना सकते हैं। इसके लिए आम आदमी पार्टी या फिर भारतीय जंता पार्टी उनके लिए अच्छूत नहीं रहें। पार्टी पार्टी के साथ जुड़कर साथ जुड़कर सकते हैं।